Hi everyone, this is Nishant and welcome you on Nishant eAcademy. UPSC EPFO 2020-2021 का क्या CUT OFF होगा, क्या SAFE SCORE होगा, इसे हम लोग एक कंपैरिजन मेथड से समझेंगे। ये जानना ज़रूरी है। बहुत सारे बच्चे ये कह रहे थे मुझसे कि सर एक बार प्लीज़ क्या अप्रॉक्सीमेट CUT OFF और SAFE SCORE होगा वो अगर हमें पता चल जाता तो होता है क्या कि जो अच्छे स्टूडेंट्स हैं ना वो हमेशा चाहते हैं कि अगर एक ऐसा एग्जाम का प्रिपरेशन करे जहां उन्हें एक एज मिले। तो अगर SAFE SCORE के आसपास उनके मार्क्स बन रहे तो वो प्रिपरेशन करेंगे, अगर SAFE SCORE के मार्क्स के आसपास उनका नहीं बन रहा है तो एक ऑप्शन में एक लेकर के चलना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं आप अगर एक एग्जाम में अगर अपना सब कुछ अगर डेडिकेट कर रहे हो और अगर वो नहीं निकलता है ना तो सपना जो टूटता है वो तो टूटता ही है, साल बर्बाद हो जाता है, ऑलरेडी बर्बाद हो चुका है तो और बर्बाद होगा। उससे अच्छा है कि क्या CUT OFF और क्या SAFE SCORE है उसे समझ लो अच्छे से, और अगर लगे आपको कि जो है इसके SAFE SCORE के आसपास आपके मार्क्स बन रहे हैं, कुछ कम कुछ ज्यादा ये चलता है, लेकिन हाँ उसके आसपास अगर मार्क्स बन रहे हैं तो आप इस एग्जाम के लिए अपेयर्ड होइए। और अगर आपको लगता है कि मैं इसके लिस्ट में दूर दूर तक भी नहीं हूँ तो फिर बेटर होगा कि और भी जो दूसरे अच्छे एग्जाम आ रहे हैं उसका प्रिपरेशन करिए, अभी से अभी से लग जाइए ताकि वो एग्जाम आपका सर्टेन हो जाए। तो देखते हैं क्या है कंपैरिजन मेथड। हमने क्या करा है, मैंने यहाँ पे 2017 और 2021 के डाटा को कंपेयर करा है। 2017 में जो टोटल वैकेंसी थी वो थी 257, इस बार जो वैकेंसी है वो कितनी है 421, तो अप्रोक्सीमेटली 63.8% है, मतलब एग्जैक्टली 63.8% है यहाँ पे, यानी 64% के आसपास जो है वैकेंसी ज़्यादा है। रिक्रूटमेंट टेस्ट जो है पिछले बार 100 मार्क्स का था, इस बार जो रिक्रूटमेंट टेस्ट है वो 300 मार्क्स का है। इंटरव्यू दोनों केसेस में सेम है, 100 100। तो जो EPFO का जो टोटल मार्क्स है वो 2017 में जो है वो 200 मार्क्स का था, इस बार जो है वो 400 मार्क्स का हो गया, तो यानी 2 टाइम्स ज़्यादा हो गया, डबल हो गया इस बार। नंबर ऑफ अपियर्ड स्टूडेंट्स के बारे में बात करें तो 2017 में वे सारे बच्चे जो आरटी रिक्रूटमेंट टेस्ट यानी कि रिटन एग्जाम उसमें बैठे थे वो था 1,46,004। इस बार कितने बैठेंगे वो 5 सितंबर को आपको पता चलेगा। लेकिन ये तो हमें पता है ना कि 10 लाख बच्चों ने फॉर्म भरा है, ग्रेडअप वाले हमेशा बोलते रहते हैं कितने सारे स्टूडेंट्स ने फॉर्म भरा है तो 10 लाख बच्चों ने। लेकिन सर 10 लाख के 10 लाख नहीं बैठने वाले हैं, इतना टेंशन नहीं लेना इसके लिए। देखो अभी इन 10 लाख में से आप समझ लो कि 3-4 लाख तो वही हो जाएंगे जो रेलवे वाले बच्चे हैं, क्योंकि रेलवे वालों का एग्जाम उस समय नहीं हो रहा था तो उन्हें कुछ ऑप्शन चाहिए था, तो इससे अच्छा ऑप्शन कुछ मिलेगा नहीं, 50 रुपये फॉर्म का दाम है, फटाफट भर दो। तो आप समझ लो कि 4 लाख तो उधर ही छट जाएंगे। बाकी एक्चुअल जो कंपटीशन मिलेगा, मुझे जहां तक लग रहा है कि जो जितने जो टोटल अपीयर्ड स्टूडेंट होंगे, मैं अप्रोक्सीमेटली आपको बता दे रहा हूँ, 6 लाख के आसपास बच्चे होंगे।
पाँच से छः लाख के आसपास बच्चे होंगे जो इस एग्जाम में अपियर्ड होंगे आरटी वाले में। मैं छः लाख काउंट कर रहा हूँ फिलहाल, ठीक है। तो यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली डेढ़ लाख के आसपास दिख रहा है और यहाँ पे छः लाख के आसपास दिख रहा है, तो फोर टाइम्स आपको दिख रहा है इंक्रीमेंट यहाँ पे, मतलब चार गुना ये बढ़ गया। तो सर जो कंपटीशन या जो CUT OFF जो मिलता है ना वो यहीं पे मिलता है, अपियर्ड स्टूडेंट्स पे, मतलब कितने बच्चे अपियर्ड हो रहे हैं। फिर बाद में फैक्टर आता है कि जो है डिफिकल्टी लेवल पेपर का क्या है, कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आए हुए हैं, रिजर्वेशन का क्या सीन है। लेकिन जो फर्स्ट जो मेन फैक्टर है वो है अपियर्ड स्टूडेंट्स, कितने बच्चे अपियर्ड हो रहे हैं। और फिर जो मार्क्स है वो भी पहले 200 नंबर का था पेपर, अब जो है वो 400 नंबर का हो गया। अब 2017 का जो आरटी जो हुआ था, रिक्रूटमेंट टेस्ट हुआ था, उसका CUT OFF ये है। हमें इससे कोई मतलब नहीं है। क्यों? क्योंकि जो ये जो CUT OFF है वो 100 मार्क्स के अकॉर्डिंग है, हमें इससे अभी कुछ लेना देना नहीं है। अब ये देखो कि जो इंटरव्यू है वो 100 मार्क्स का था और 100 में CUT OFF आपका 50, 45, 40, 40, यूआर, ओबीसी, एससी और एसटी इनके अकॉर्डिंग गया हुआ है। इस बार भी सीन सर यही रहने वाला है कि 100 मार्क्स का इंटरव्यू होगा, इसमें यूआर के लिए जो CUT OFF जाएगी वो 50 होगी, ओबीसी के लिए 45 होगी, एससी एसटी के लिए 40 40 होगी, मतलब अप्रोक्सीमेटली यही होगा। अब एग्जैक्टली अब एक दो नंबर इधर उधर हो जाए तो बोलना शुरू मत कर देना कि सर आपने तो ये बोला था। SAFE SCORE क्या होता है? SAFE SCORE ये होता है कि अगर मैं 2017 का दिखाऊं आपको कि जनरल का जो है 49.50 ये CUT OFF था, ठीक है, आरटी का। इंटरव्यू का CUT OFF था 50, टोटल यहाँ पे ऐड करेंगे तो 99.50 होगा। तो अगर किसी का 100 मार्क्स आ रहा है तो क्या उसका सिलेक्शन होगा? नहीं सर, क्योंकि जो फाइनल जो CUT OFF है यूआर की वो कितनी गई है, 110, 110.83 गई हुई है। यानी कि SAFE SCORE क्या है, 111 नंबर अगर कोई यूआर कैटेगरी में लेकर के आया था 2017 के एग्जाम में तो उसका SAFE SCORE था, मतलब उसका मतलब गारंटीड उसका सिलेक्शन होगा। तो सारा गेम सर SAFE SCORE का होता है। CUT OFF की पे अगर कोई डिपेंड होता है ना तो वो सिर्फ अपना करियर बर्बाद करता है और कुछ नहीं। करियर बर्बाद करता है, अपना साल बर्बाद करता है, फ्रस्ट्रेट होता है और वो फ्रस्ट्रेशन जो है किसी ना किसी पे निकालता ही है। अब देखो यहाँ पे ये 110.83, ये 110.83, ये जो है 2017 का CUT OFF गया था। कितने मार्क्स पे? 200 मार्क्स पे। इस बार का पेपर 400 नंबर का है, डबल है, तो मैंने क्या करा, इसे डबल कर दिया। सो 110.83 को अगर मैं डबल करूं तो 221.66 होगा, 221.66 ये हमें दिखेगा। अब ये 221.66 में से जो जनरल का इंटरव्यू का जो मार्क्स है उसे मैंने 50 जो है इसे क्या करा, सब्ट्रैक्ट कर दिया, तो अप्रोक्सीमेटली मुझे 117.66 मिलेगा। मतलब ये SAFE SCORE होंगे किसके अकॉर्डिंग सर? तो 2017 का अगर मेरा पास सारा डाटा होता, लेकिन सर वेरी करता मार्क्स, मतलब जो 200 मार्क्स की जगह पे 400 नंबर का पेपर होता तो जाकर के मेरा 171.66 अगर नंबर अगर मेरे आते आरटी में, रिक्रूटमेंट टेस्ट में, तो जाके मैं अपने आप को समझता कि मैं SAFE SCORE में हूँ, सेफ जोन में हूँ।
यहाँ पे ये गेम सर कौन चेंज कर रहा है, तो आप बोलोगे सर जो सबसे बड़ा विलन है वो है नंबर ऑफ अपीयर्ड स्टूडेंट्स, कितने बच्चे अपीयर होंगे। तो अब देखो यहाँ पे अगर मैं इन सारी चीज़ों को काउंट करूँ, मतलब ये जो 6 लाख के बच्चे आपको दिख रहे हैं, जो मार्क्स जो आपको दिख रहा है 400 नंबर, वैकेंसीज आपको दिख रही है अलग से, और इसके अलावा आप देखो कि 2-3 चीज़ें और इंक्लूड हुई हैं। जो ईडब्ल्यूएस का जो क्राइटेरिया है, इकोनॉमिक वीकर सेक्शन वाला रिजर्वेशन है, वो भी इंट्रोड्यूस हुआ है। ये भी क्या करेगा, CUT OFF को थोड़ा सा इंक्रीज करेगा। इसके अलावा जो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है वो भी कहीं ना कहीं जो है इफेक्टिव है। तो अगर इन सब चीज़ों को काउंट करते हुए अगर मैं बोलूँ कि जो आप रिटन एग्जाम दोगे, आरटी दोगे, उसमें आपका CUT OFF क्या होगा, उसमें आपका SAFE SCORE क्या होगा। तो देखो जो CUT OFF होगा आरटी का, रिक्रूटमेंट टेस्ट का, वो 150 से 160 के बीच आएगा, लेकिन जो SAFE SCORE है वो आपका 185 प्लस के आसपास जाएगा। मतलब अगर कोई भी 180 या उससे ज्यादा स्कोर कर रहा है तो उसे इवन 180 तो छोड़ो, 170 भी अगर ला रहा है ना तो उसके भी चांसेस हैं। लेकिन अभी जितने भी दिन बचे हुए हैं उसमें आपको कोशिश ये करनी है कि मार्क्स जो है आपके 200 प्लस बने। Now UPSC EPFO live mock test 6 ये 30 अगस्त 2021 को 10 बजे सुबह से स्टार्ट होगा और 31 अगस्त 10 बजे सुबह तक ऑन रहेगा, एक्टिव रहेगा। आप उस समय तक ये टेस्ट दे सकते हैं, मॉक टेस्ट दे सकते हैं। कहाँ देना है आपको, Nishant eAcademy ऐप डाउनलोड करिए और ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, बैचेस पे जाना है। बैचेस के अंदर प्लस आइकन पर क्लिक करिए और आपको बैच कोड इंटर करना है EPFO लाइव। इसके अलावा अगर आपको ये मॉक टेस्ट Laptop या Desktop पर अटेम्प्ट करना है तो आपको आ, किस तरीके से उसे अटेम्प्ट कर सकते हैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा। आई आइकन पर क्लिक करके भी आप देख सकते हो या फिर आप मेरे चैनल पर विजिट करिए, आपको वहां भी कैसे Laptop और Desktop पर Nishant eAcademy का मॉक टेस्ट दे सकते हैं वो आप चेक कर लीजिएगा। Thanks for watching this video and wish you good luck for your paper.